P Y Q series में बढ़ते हैं आगे और डिस्कस करते हैं September अटेम्प्ट के chemical bonding के क्वेश्चंस। हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप लोग? This is chemistry Baba, welcome to Chemistryadda, एक ऐसा प्लेटफॉर्म जहां पर आप chemistry को फील करते हैं। अपन PYQ सीरीज में chemical bonding के जनवरी अटेम्प्ट के क्वेश्चन अपन ने देख लिए थे, September अटेम्प्ट के थर्ड ऑफ September के भी क्वेश्चन अपन कर चुके हैं। अब बात आती है कि जो बचे हुए चार सितंबर से लेकर छह सितंबर तक के जो पेपर थे उनके क्वेश्चन आज अपन डिस्कस करेंगे और देखेंगे कि यार किस तरह के क्वेश्चन chemical bonding से बने थे और कितनी रफ्तार में उन क्वेश्चन के साथ आप खेल सकते थे। चलिए स्टार्ट करते हैं chemical bonding fourth of September morning shift के क्वेश्चंस। चार सितंबर मॉर्निंग शिफ्ट में हमारे पास दो क्वेश्चन थे chemical bonding से। पहला क्वेश्चन आपके पास कुछ इस तरह से था, On combustion, lithium, sodium and potassium in excess of air, the major oxide form respectively are. ठीक है, आप क्या कर रहे हो, लिथियम को, सोडियम को, पोटेशियम को कंबशन कर रहे हो, मतलब ऑक्सीजन के साथ रिएक्ट करा रहे हो, तो कौन सा ऑक्साइड फॉर्म होगा। आपको अलग अलग ऑक्साइड बना के रखे हैं, कुछ ऑक्साइड्स हैं, कुछ परऑक्साइड्स हैं और कुछ सुपर ऑक्साइड हैं। आपको बताना है कि लिथियम कौन सा ऑक्साइड बनाएगा भाई, सोडियम किस तरह का ऑक्साइड बनाएगा और पोटेशियम किस तरह का ऑक्साइड बनाएगा। अब यहां पर अगर बात करें तो लिथियम जब ऑक्सीजन के प्रेजेंस में आप रिएक्ट कराते हो इसे, लिथियम के प्रेजेंस, लिथियम सो ऑक्सीजन के प्रेजेंस में जब आप इसे रिएक्ट कराओगे तो लिथियम सिंपल ऑक्साइड बनाता है कुछ इस तरह से, L I to, यहां पर लिथियम प्लस टू में होगा और ऑक्सीजन माइनस टू में होगा, ये सिंपल ऑक्साइड होता है। जब सोडियम सोडियम है आपके पास, उसे आप ऑक्सीजन के प्रेजेंस में रिएक्ट कराओगे तो सोडियम परऑक्साइड बनाता है यार। सोडियम क्या बनाता है, परऑक्साइड बनाता है। क्या बनाता है, sodium peroxide, N A two O two, N A two O two बनाता है। यहां पर आप देख रहे हो कि सोडियम पर दो सोडियम पर प्लस टू का चार्ज है और इन दो ऑक्सीजन पर माइनस टू का चार्ज आएगा, मतलब एक ऑक्सीजन पर कितने का आएगा, माइनस वन का, मतलब ये क्या है, परऑक्साइड है। ठीक है, और यहां पर जब आप पोटेशियम को रिएक्ट कराते हो ऑक्सीजन के साथ तो यहां पर ये सुपर ऑक्साइड बनाता है कुछ इस तरह से, के ओ टू। यहां पर पोटेशियम प्लस वन में है, ऑक्सीजन माइनस वन में है। तो आप यहां पर देख रहे हो यार कि ये जो बना है लिथियम ऑक्साइड, ये जो हमारा है ये सिंपल ऑक्साइड है हमारा, ये हमारा सिंपल ऑक्साइड है यार। और ये जो सोडियम का बना है सोडियम ऑक्साइड, ये हमारा परऑक्साइड है, ये हमारा परऑक्साइड है। और ये पोटेशियम जब ऑक्सीजन के प्रेजेंस में रिएक्ट कराओगे तो ये आपका सुपर ऑक्साइड फॉर्म होगा, ये आपका सुपर ऑक्साइड फॉर्म होगा। ऑक्साइड, परऑक्साइड और सुपर ऑक्साइड ये फॉर्म करते हैं। तो ये आपका ऑप्शन नंबर थर्ड आपको दिख जाएगा, जिसमें लिथियम सिंपल ऑक्साइड फॉर्म कर रहा है, सोडियम परऑक्साइड फॉर्म कर रहा है और आपका पोटेशियम सुपर ऑक्साइड फॉर्म कर रहा है। तो ये बहुत बेसिक था, ncert से डायरेक्ट क्वेश्चन था। जब आप एस ब्लॉक की ncert पढ़ोगे वहां पर वहां पर डायरेक्टली लिखा हुआ है कि लिथियम आपका ऑक्साइड फॉर्म करता है, सोडियम परऑक्साइड फॉर्म करता है और पोटेशियम आपका सुपर ऑक्साइड फॉर्म करता है। इसलिए मैं बार बार कहता हूं यार कि ncert को पढ़ना बहुत जरूरी है, क्योंकि ncert से डायरेक्ट क्वेश्चन आपके बनते हैं, ठीक है, ये ध्यान रखेंगे। ये चार सितंबर मॉर्निंग शिफ्ट में पहला क्वेश्चन था। अब बात करते हैं कि दूसरा क्वेश्चन हमसे किस तरह का पूछा था। नेक्स्ट क्वेश्चन यार हमें देखा जाता है यार चार सितंबर मॉर्निंग शिफ्ट का दूसरा क्वेश्चन है। क्वेश्चन कुछ इस तरह से था, the intermolecular potential energy for the molecule A B C and D given below suggest that. ठीक है, आपको पोटेंशियल एनर्जी गिवन है भाई A B C D molecule की, ठीक है। अब यहां पर आपको क्या करना है भाई कि कुछ उन्होंने स्टेटमेंट दिए हैं, आपको ये बताना है कि इस ग्राफ से आप क्या सजेस्ट कर सकते हो। पहला स्टेटमेंट है आपके पास D is more electronegative than other atom. Second statement A D has shortest bond length. Third statement A B has stiffest bond and fourth A A has largest bond enthalpy. अब यहां पर आप ग्रा, ग्राफ को थोड़ा गौर से देखो यार, ग्राफ को जब आप गौर से देखोगे तो आपको पता चलेगा कि यहां पर यहां पर जो ए बी है, यहां पर जो ए बी है उसकी जो पोटेंशियल एनर्जी, उसकी जो पोटेंशियल एनर्जी है वो क्या है भाई, मिनिमम है। उसकी पोटेंशियल एनर्जी क्या है, मिनिमम है। आप एक बात जानते हो कि जितनी कम पोटेंशियल एनर्जी होगी, जितनी कम पोटेंशियल एनर्जी होगी उतनी ज्यादा बॉन्ड स्ट्रेंथ होगी, उतनी ज्यादा क्या होगी, बॉन्ड स्ट्रेंथ होगी, उतनी ज्यादा बॉन्ड स्ट्रेंथ होगी। और जितनी ज्यादा बॉन्ड स्ट्रेंथ होगी उतनी उतनी क्या होगी, उतनी कम बॉन्ड लेंथ होगी, उतनी कम क्या होगी, बॉन्ड लेंथ उतनी कम होगी भाई, उतनी कम बॉन्ड लेंथ होगी। अब यहां पर अगर बात करें तो यहां पर अगर पहला स्टेटमेंट देखो, D is more electronegative than other atom, ये गलत है भाई। B जो होगा वो ज्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव होगा, ये ध्यान रखना है। सबसे ज्यादा जो इलेक्ट्रोनेगेटिव होगा वो कौन सा होगा, B, मतलब पहला स्टेटमेंट तो गलत हो गया भाई। दूसरा स्टेटमेंट देखो, A D has shortest bond length, A D की सबसे छोटी बॉन्ड लेंथ होगी, मतलब उसकी बॉन्ड स्ट्रेंथ सबसे ज्यादा बोल रहा है वो, लेकिन ये तो गलत है। ए बी की पोटेंशियल एनर्जी सबसे कम है, अगर ए ए बी की पोटेंशियल एनर्जी सबसे कम है मतलब उसकी बॉन्ड स्ट्रेंथ सबसे ज्यादा है, और बॉन्ड स्ट्रेंथ तो भाई ए बी की ज्यादा है, ए डी की थोड़ी है। ये स्टेटमेंट भी गलत हो गया। थर्ड स्टेटमेंट देखे रखा हुआ है A B has stiffest bond, ये सही है भाई, ए बी जो है वो स्टिफेस्ट बॉन्ड होगा, बहुत पास पास होंगे भाई वो, ठीक है। Next fourth statement, A has largest bond enthalpy, ठीक है, बॉन्ड एंथैल्पी जो है वो ए की सबसे ज्यादा होगी, ये गलत है। ए बी की जो बॉन्ड एंथैल्पी होगी वो सबसे ज्यादा होगी क्योंकि बॉन्ड स्ट्रेंथ ए बी की सबसे ज्यादा है, बॉन्ड स्ट्रेंथ ए बी की सबसे ज्यादा है, मतलब यहां से सिर्फ हमारा जो थर्ड स्टेटमेंट है वो अपन सजेस्ट कर सकते हैं कि भाई ये स्टेटमेंट आपका करेक्ट है, तो आपका जो थर्ड ऑप्शन है A B has stiffest bond, ये सही चला जाएगा भाई। ये ऑप्शन आपका क्या होगा, करेक्ट होने वाला है, इस बात का ध्यान रखें, ठीक है। यहां पर शायद बॉन्ड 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 लिखा हुआ है, बॉन्ड नहीं लिखा हुआ है, ठीक है, तो इस बॉन्ड समझ लेना है ना, बॉन्ड नहीं है, ठीक है, बॉन्ड तो बायो वालों के लिए होता है, ठीक है, ये ध्यान रखें, ये बॉन्ड होगा, A B has stiffest bond, ये ध्यान रखेंगे। ये थर्ड ऑप्शन आपका करेक्ट होने वाला है। ये चार सितंबर मॉर्निंग शिफ्ट की बात हुई है, चार सितंबर मॉर्निंग शिफ्ट की ये बात हुई है कि इसमें दो क्वेश्चन आए थे आपके, ठीक है, और बहुत आसान थे, रफ्तार में खेल सकते थे उनके साथ। अब बात करते हैं कि चार सितंबर इवनिंग शिफ्ट में हमारे पास किस तरह के क्वेश्चन थे। चार सितंबर इवनिंग शिफ्ट में हमारे पास दो क्वेश्चन थे यार chemical bonding से। पहला क्वेश्चन कुछ इस तरह से था, an alkaline earth metal M readily form water soluble sulphate and water insoluble hydroxide. It oxide M O is very stable to heat and does not have rock salt structure. M is, पहला ऑप्शन है कैल्शियम, दूसरा ऑप्शन है beryllium, third option magnesium and fourth option strontium, ठीक है। एक अल्कलाइन अर्थ मेटल है एम जो बहुत आसानी से वाटर सॉल्युबल सल्फेट बना लेता है और वाटर इनसॉल्युबल हाइड्रोक्साइड बना लेता है। अब हमारे पास कौन कौन से हैं, हमारे पास बेरिलियम है यार, बेरिलियम का सल्फेट की बात करते हैं पहले, फिर मैग्नीशियम सल्फेट, फिर कैल्शियम सल्फेट और फिर स्ट्रोंशियम सल्फेट की बात करते हैं। कि यहां पर सबसे पहले तो बता दो चले कि कौन सबसे ज्यादा सॉल्युबल होगा इनमें से। अगर मैं यहां से यहां कंपेयर करता हूं तो यहां हमारा कॉमन आयन क्या है, सल्फेट है, मतलब लार्ज कॉमन आयन है, और लार्ज कॉमन आयन है तो मतलब अपन हाइड्रेशन एनर्जी से सॉल्युबिलिटी देखेंगे। तो यहां से यहां अगर बात करें तो यहां से यहां हमारी जो साइज होगी वो क्या हो रही होगी, साइज हो रही होगी, बढ़ रही होगी। साइज बढ़ रही है तो हमारी जो हाइड्रेशन एनर्जी है वो क्या हो रही होगी, कम हो रही होगी, क्योंकि जो हाइड्रेशन एनर्जी है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होती है किसके, चार्ज के, इनवर्सली प्रोपोर्शनल होती है साइज के। यहां पर चार्ज तो सब में कांस्टेंट होगा, plus two minus two, plus two minus two, plus two minus two, ठीक है, plus two minus two, charge तो कांस्टेंट है लेकिन साइज बढ़ रही है, और साइज बढ़ रही है तो हाइड्रेशन एनर्जी क्या हो जाएगी, कम हो जाएगी। हाइड्रेशन एनर्जी कम हो रही है तो आपकी जो सॉल्युबिलिटी है वो भी क्या हो रही होगी, सॉल्युबिलिटी क्या हो रही होगी, कम हो रही होगी भाई। मतलब सबसे ज्यादा सॉल्युबल कौन होगा, B S O four, then M G S O four, then C S O four, then S R S O four. मतलब सबसे आसानी से तो यार B E S O four water soluble sulphate बना लेगा। और दूसरा इसने कहा है कि वाटर इनसॉल्युबल हाइड्रोक्साइड वो फॉर्म करता है। अब हाइड्रोक्साइड की बात कर लेते हैं, जैसे कि हमारे पास बेरिलियम हाइड्रोक्साइड है, मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड है, कैल्शियम हाइड्रोक्साइड है और स्ट्रोंशियम हाइड्रोक्साइड है यार।
ठीक है। अब यहां पर उसने बोला है कि वाटर इनसॉल्युबल हाइड्रोक्साइड बनाता है। अब यहां से यहां अगर कंपेयर करें तो हमारा चार्ज तो कॉमन रहेगा, plus two minus two, plus two minus two, charge तो कॉमन है सब में, plus two minus two, plus two minus two, charge common है, लेकिन साइज बढ़ रही है। अब यहां पर कॉमन है हमारा छोटा है तो अपन सॉल्युबिलिटी लैटिस एनर्जी से प्रेडिक्ट करेंगे। तो यहां से यहां साइज बढ़ रही है, साइज बढ़ने से हमारी लैटिस एनर्जी क्या हो रही होगी, कम हो रही होगी, क्योंकि लैटिस एनर्जी भी डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होती है चार्ज के, इनवर्सली प्रोपोर्शनल होती है किसके, साइज के। और आप जानते हो कि जो सॉल्युबिलिटी होती है, सॉल्युबिलिटी जो होती है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होती है हाइड्रेशन एनर्जी के, इनवर्सली प्रोपोर्शनल होती है लैटिस एनर्जी के। यहाँ पे साइज बढ़ रहा है, साइज बढ़ने से लैटिस एनर्जी कम हो रही है, और लैटिस एनर्जी कम हो रही तो आपकी जो सॉल्युबिलिटी है वो क्या हो रही होगी, बढ़ रही होगी। तो यहां से यहां जाने पर आपकी सॉल्युबिलिटी जो हो रही होगी वो बढ़ रही होगी भाई, मतलब B B O H के होल ट्वाइस से ज्यादा एम जी ओ एच का होल ट्वाइस, फिर कैल्शियम हाइड्रोक्साइड, फिर स्ट्रोंशियम हाइड्रोक्साइड, ठीक है। तो यहां सबसे कम सॉल्युबल कौन है कि यार ये बेरिलियम, ये सबसे आसानी से वो वो ये बेरिलियम है वो सबसे आसानी से वाटर सॉल्युबल सल्फेट बना लेगा, लेकिन लेकिन वाटर इनसॉल्युबल हाइड्रोक्साइड भी ये फॉर्म करेगा दोस्त, ठीक है। तो यहां पर आपका क्या हो जाएगा कि इसका आंसर क्या जाएगा, बेरिलियम। और जो आपका बेरिलियम ऑक्साइड होता है यार वो बहुत ज्यादा स्टेबल होता है, ये ध्यान रखना है, बहुत ज्यादा स्टेबल होता है हीट से, ठीक है, ये ध्यान रखना है। और इसका रोड रॉक सॉल्ट टाइप भी स्ट्रक्चर नहीं होता है। तो आपका जो सेकंड ऑप्शन है बेरिलियम, वो आपका क्या हो जाने वाला है, करेक्ट होने वाला है, इस बात का ध्यान रखो। तो जो अल्कलाइन अर्थ मेटल है वो एम क्या है, बेरिलियम है, इस बात का ध्यान रखेंगे, क्योंकि वो बहुत आसानी से वाटर सॉल्युबल सल्फेट बना रहा है और बहुत आसानी से वाटर इनसॉल्युबल क्या बना रहा है, हाइड्रोक्साइड फॉर्म कर रहा है। और उसका जो ऑक्साइड है वो बहुत ज्यादा स्टेबल होता है और इसका स्ट्रक्चर रॉक सॉल्ट टाइप भी स्ट्रक्चर नहीं होता है, इस बात का ध्यान रखेंगे। ये आपके पास सेकंड ऑप्शन आपका करेक्ट चला जाएगा इसमें। ये था भाई चार सितंबर इवनिंग शिफ्ट में पहला क्वेश्चन। दो क्वेश्चन आए थे। अब बात करते हैं कि नेक्स्ट क्वेश्चन हमसे क्या पूछा था। नेक्स्ट क्वेश्चन यार हमारे पास कुछ इस तरह से था, the reaction in which the hybridization of underline atom is affected is. आपको अलग अलग रिएक्शन देखे रखे हुए हैं, ठीक है। आप उन्होंने क्या करा है, कुछ एलिमेंट को मार्क करके रखा हुआ है और रिएक्शन करवा रहे हैं, और रिएक्शन के बाद जो प्रोडक्ट बन रहा है क्या उसमें उस एलिमेंट का हाइब्रिडाइजेशन चेंज हो रहा है या नहीं हो रहा है, ये आपको पहचानना है। इनमें से अपन को पहचानना है कि कौन सा अफेक्टेड होगा, मतलब चेंज हो रहा होगा। तो पहली रिएक्शन आपके पास क्या है कि प्रोटोनेशन देखे रखी हुई है कि ये जो एन एच थ्री है, ठीक है, एन एच थ्री है वो H plus को एक्सेप्ट कर रहा है। यहां पर नाइट्रोजन को अपन को बताना है। अभी नाइट्रोजन की अगर बात करें तो हमारे पास क्या है, तीन बॉन्ड पेयर हैं और एक लोन पेयर है, मतलब चार हमारे पास टोटल आ रहा है, मतलब हाइब्रिडाइजेशन क्या है हमारा एस पी थ्री है। जब ये प्रोटोनेशन करेगा तो ये क्या बना रहेगा, एन एच फोर पॉजिटिव। अब यहां पर आप देखोगे तो यहां पर इसके पास आयन के लिए निकालने का क्या ट्रिक था कि जितने वैलेंस इलेक्ट्रॉन है उतना पॉजिटिव चार्ज आता है, तो वैलेंस इलेक्ट्रॉन में से उतना माइनस कर दो। तो इसके पास पांच वैलेंस इलेक्ट्रॉन थे एक पॉजिटिव का चार्ज है तो एक वैलेंस इलेक्ट्रॉन को माइनस कर देंगे तो टोटल कितने हो गए, चार वैलेंस इलेक्ट्रॉन और चार हाइड्रोजन उससे जुड़ जाएंगे, मतलब चार बॉन्ड पेयर। हाइब्रिडाइजेशन क्या होगा, एस पी थ्री, मतलब यहां तो अफेक्ट नहीं हो रहा है भाई। दूसरा अगर बात करें, दूसरा आपको गिवन है क्या, एक्स ई एफ फोर है आपके पास, एक्स ई एफ फोर है, ठीक है, यहां पर जेनन है, उसके रिएक्ट करवा रहे हो आप एस बी एफ फाइव के साथ, एस बी एफ फाइव के साथ रिएक्शन करवा रहे हो। अब यहां पर अगर जेनन के हाइब्रिडाइजेशन की बात करें तो जेनन के पास टोटल आठ वैलेंस इलेक्ट्रॉन होते हैं यार, वो क्या करेगा, चार बॉन्ड पेयर बनाएगा और चार इलेक्ट्रॉन के दो लोन पेयर, मतलब हमारे पास टोटल कितना आने वाला है, सिक्स। अगर सिक्स है तो हाइब्रिडाइजेशन क्या हो जाएगा हमारे पास, S P three D two. जब ये एस बी एफ फाइव के साथ रिएक्ट करेगा तो कुछ इस तरह के प्रोडक्ट बनाता है, X E F three X E F three positive plus S B F five negative, ठीक है, X E F three positive और S B F five negative. अब यहां पर अगर बात करें जेनन की कि जेनन का हाइब्रिडाइजेशन क्या होगा, जेनन के पास कितने वैलेंस इलेक्ट्रॉन है, आठ, पॉजिटिव का चार्ज है मतलब सात वैलेंस इलेक्ट्रॉन है, उसने तीन क्या कर लेगा, तीन बॉन्ड पेयर बना लेगा और दो का क्या करेगा, दो का लोन पेयर हो जाएगा, ठीक है। तो यहां पर ध्यान रखेंगे तो हमारे पास टोटल पांच आने वाला है और पांच आ रहा है तो हाइब्रिडाइजेशन क्या हो जाएगा हमारे पास, एस पी थ्री डी। तो यहां पर hybridisation S P three D two है और यहां पर क्या हो जाएगा एस पी थ्री डी, मतलब यहां पर क्या हो रहा है भाई कि हाइब्रिडाइजेशन अफेक्ट हो रहा है एलिमेंट का, एटम का। तो यहां पर ये जो सेकंड ऑप्शन है वो हमारा क्या होने वाला है, करेक्ट होने वाला है। तो सेकंड ऑप्शन हमारा करेक्ट हो जाएगा, जिसमें जेनन का जो हाइब्रिडाइजेशन है वो क्या हो रहा है, चेंज हो रहा है जब वो रिएक्ट कर रहा है। तो यही अपन को पहचानना था, तो सेकंड ऑप्शन हमारा क्या होने वाला है, करेक्ट होने वाला है। ये बात हुई चार सितंबर इवनिंग शिफ्ट में कि चार सितंबर इवनिंग शिफ्ट में हमारे पास दो क्वेश्चन थे। अब बात करते हैं कि पांच सितंबर में किस तरह के क्वेश्चन। पांच सितंबर मॉर्निंग शिफ्ट में हमारे पास chemical bonding से दो क्वेश्चन थे। आप अगर थोड़ा सा ऑब्जर्व कर रहे हो यार दोस्त, तो हर शिफ्ट में दो क्वेश्चन आ रहे हैं यार, मतलब दो क्वेश्चन मतलब यार चैप्टर में दम तो है, ठीक है। तो उस चैप्टर को बड़े आराम से पढ़ें दोस्त, ठीक है। मतलब दो क्वेश्चन दे रहा है, आठ मार्क्स मतलब पक्के हैं, मतलब इस चैप्टर को पक्के पढ़ के जाओगे तो आठ मार्क्स आपके पक्के हैं, इस बात का ध्यान रखेंगे JEE Mains में। तो क्वेश्चन कुछ इस तरह से था, पहला क्वेश्चन कुछ इस तरह से था, the structure of P C L five in the solid state is, first option square pyramidal, second option tetrahedral P C L four positive and octahedral P C L six negative, third option square planar P C L four positive and octahedral P C L six negative, fourth trigonal bipyramidal. अब अगर बात करें P C L five solid की, तो P C L five solid state में एग्जिस्ट करता है P C L four positive, P C L five P C L six negative के फॉर्म में। अब यहां पर अगर बात करें तो हाइब्रिडाइजेशन क्या रहा होगा, तो यहां पर यहां पर जो पी सी एल फोर होगा उसका जो हाइब्रिडाइजेशन है वो क्या रहा होगा, एस पी थ्री। अगर एस पी थ्री हाइब्रिडाइजेशन है मतलब इसकी जो शेप होगा या स्ट्रक्चर होगा वो क्या होने वाला है, इसका टेट्राहेड्रल होने वाला है। इसका स्ट्रक्चर क्या होने वाला है, टेट्राहेड्रल। अब यहां पर अगर पी सी एल सिक्स में अगर फास्फोरस की बात करें तो फास्फोरस का जो हाइब्रिडाइजेशन रहेगा वो कितना रहेगा, छह बॉन्ड पेयर रहेंगे और छह बॉन्ड पेयर मतलब हाइब्रिडाइजेशन क्या रहेगा, S P three D two.
ठीक है, तो यहां पर जो स्ट्रक्चर निकलेगा वो क्या निकलने वाला है, ऑक्टाहेड्रल निकलने वाला है। यहां पर जो स्ट्रक्चर है वो क्या निकलने वाला है, ऑक्टाहेड्रल। तो यहां पर P C L four positive tetrahedral में और P C L six negative octahedral में फॉर्म में एग्जिस्ट करेगा। ये आपका जो सेकंड ऑप्शन है वो आपका क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा यार। ठीक है, तो ये पांच सितंबर मॉर्निंग शिफ्ट में कुछ इस तरह का क्वेश्चन आया था। अब दूसरा क्वेश्चन जो पूछा था वो आपके पास कुछ इस तरह से था। क्वेश्चन को देखो, क्वेश्चन बड़ा अच्छा था, था और जब chemical bonding पढ़ाई जाती है, जब कोवेलेंट बॉन्ड पढ़ाया जाता है तो सबसे पहले यही बताया जाता है। क्वेश्चन कुछ इस तरह से था, the potential energy curve for the hydrogen molecule as a function of intermolecular distance is. अलग अलग ग्राफ बना के रखे हुए उसने पोटेंशियल एनर्जी और इंटरमॉलिक्यूलर डिस्टेंस के लिए। हाइड्रोजन के लिए अगर मैं ग्राफ की बात करूं, हाइड्रोजन के लिए अगर मैं ग्राफ की बात करूं, ठीक है, यहां पर मैं पोटेंशियल एनर्जी लेता हूं, यहां पर मैं इंटरमॉलिक्यूलर डिस्टेंस लेता हूं। इंटरमॉलिक्यूलर डिस्टेंस अगर मैं लेता हूं तो यहां पर जो एच टू के लिए जो ग्राफ आता है वो कुछ इस तरह का आता है यार, इस तरह का आता है। आपने अगर देखा भी होगा जब अपन कोवेलेंट बॉन्ड पढ़ते हैं तो ये ग्राफ बताया जाता है और ऐसा कहा जाता है कि जितनी कम पोटेंशियल एनर्जी होती है उतना ज्यादा क्या होता है कि बॉन्ड की स्टेबिलिटी उतनी ज्यादा होती है, बॉन्ड स्ट्रेंथ उतनी ज्यादा होती है, बॉन्ड की मजबूती उतनी ज्यादा होती है। तो हाइड्रोजन मॉलिक्यूल के लिए कुछ इस तरह का ग्राफ आता है भाई, potential energy and intermolecular distance के बीच में। ये ग्राफ जो था, देखो ये पोटेंशियल एनर्जी के जो ग्राफ था ना, वहां से दो क्वेश्चन थे, एक तो अपन अभी देख करके आए भाई और एक ये दूसरा क्वेश्चन था, मतलब इस ग्राफ से ही क्या आ गए, दो क्वेश्चन आ गए यार। ठीक है, तो इस ग्राफ, ये ग्राफ बहुत इंपॉर्टेंट रखता है भाई। ठीक है, ये क्वेश्चन था पांच सितंबर मॉर्निंग शिफ्ट में, दो क्वेश्चन थे, पहला क्वेश्चन कुछ इस तरह से था और दूसरा क्वेश्चन ये था हमारे पास। अब बात करते हैं कि पांच सितंबर इवनिंग शिफ्ट में हमारे पास किस तरह के क्वेश्चन थे। पांच सितंबर इवनिंग शिफ्ट में हमारे पास दो क्वेश्चन थे यार chemical bonding से। को पहला क्वेश्चन आपके पास कुछ इस तरह से था, the compound that has largest H M H bond angle, और एम हो सकता है आपका nitrogen, oxygen, sulphur and carbon is. ठीक है, आपको एच एम एच एंगल बताना है कि बॉन्ड एंगल उनमें से सबसे ज्यादा किसका था भाई, उसकी अपन बात करते हैं। तो हमारे पास कौन कौन है, हमारे पास भाई सी एच फोर है, ठीक है, हमारे पास सी एच फोर है, दूसरा हमारे पास क्या है, दूसरा हमारे पास एन एच थ्री है, नेक्स्ट हमारे पास वाटर है, फिर हमारे पास एच टू एस है। ठीक है, अब यहां पर अगर इनके हाइब्रिडाइजेशन पर अगर बात करें कि हाइब्रिडाइजेशन क्या है, कि हाइब्रिडाइजेशन इस कार्बन के चार बॉन्ड पेयर है, मतलब hybridisation S P three, nitrogen के तीन बॉन्ड पेयर एक lone pair, hybridization S P three, oxygen के दो बॉन्ड पेयर दो lone pair, hybridization S P three. यहां पर अगर बात करें तो यहां पर हमारे पास दो बॉन्ड पेयर दो लोन पेयर, हाइब्रिडाइजेशन क्या होगा एस पी थ्री। हाइब्रिडाइजेशन तो यार सेम आ गया। अब क्या देखेंगे, अब देखते हैं number of lone pair at central atom, number of lone pair at central atom की सेंट्रल एटम पे कितने लोन पेयर हैं। C H four carbon central atom है, कितने लोन पेयर की जीरो, नाइट्रोजन के पास कितने की एक, ऑक्सीजन के पास कितना की दो, सल्फर के पास कितना की दो। और आप जानते हो कि जो बॉन्ड एंगल होता है आपका, जो बॉन्ड एंगल होता है आपका वो इनवर्सली प्रोपोर्शनल होता है number of lone pair at central atom, number of lone pair at central atom की सेंट्रल एटम पे जितने कम लोन पेयर होंगे उतना ज्यादा बॉन्ड एंगल आता है। तो यहां पर लोन पेयर अलग अलग हैं तो बॉन्ड एंगल अपन कंपैरिजन कर सकते हैं lone pair of central atom की मदद से। तो यहां पर अगर बात करें तो सबसे कम जो लोन पेयर है जीरो, वो कहां पर है, सी एच फोर में। तो यहां पर जो बॉन्ड एंगल आएगा वो सबसे ज्यादा सी एच फोर का आएगा, then N H three, then H two O, then इन दोनों का बराबर होगा भाई अभी तो, ठीक है, ये ध्यान रखेंगे। अब यहां पर अगर बात करें तो यहां पर जो सबसे ज्यादा है वो सबसे ज्यादा है वो किसका है भाई, सी एच फोर का। Bond angle C H four का क्या होगा, मैक्सिमम होगा। इन दोनों का बराबर नहीं होगा, फिर आगे अपन जाकर इन्हें और कंपेयर कर सकते हैं। लेकिन हमारा क्वेश्चन तो यहां पर सॉल्व हो गया कि सी एच फोर का जो बॉन्ड एंगल है वो सबसे ज्यादा होने वाला है भाई, ठीक है। ये जो कार्बन हाइड्रोजन हाइड्रोजन का जो बॉन्ड एंगल आने वाला है सी एच एच, ये सबसे ज्यादा किसमें आने वाला है हमारा, सी एच फोर के केस में आने वाला है, इस बात का ध्यान रखेंगे। तो ये पहला क्वेश्चन था हमारे पास पांच सितंबर इवनिंग शिफ्ट में। अब बात करते हैं कि नेक्स्ट क्वेश्चन हमसे क्या पूछा। सितंबर इवनिंग शिफ्ट में सेकंड क्वेश्चन हमारे पास कुछ इस तरह से था, hydrogen peroxide in pure state is first non planar and almost colorless, second option is linear and almost colorless, third option planar and blue in color, fourth option linear and blue in color। अब अगर बात करें H two O two, H two O two हमारा क्या होता है भाई, प्लेनर होता है। नहीं भाई प्लेनर तो नहीं होता है, ये तो half open book like structure होता है। Half open book like structure है, half open book like structure है तो भाई ये नॉन प्लेनर होगा, सबसे पहली बात तो ये है। मतलब जो भी प्लेनर वाले ऑप्शन है वो क्या हो जाएंगे, कैंसिल आउट हो जाएंगे। और दूसरे अगर बात करें तो हाइड्रोजन पेरोक्साइड जो होता है वो हमारा कलरलेस होता है, ये ध्यान रखें, उसका कोई कलर नहीं होता है। तो जो आपका फर्स्ट ऑप्शन है non planar and almost colourless, वो आपका क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा, क्योंकि सेकंड ऑप्शन में लीनियर देके रखा हुआ है, लीनियर तो होता नहीं है। दूसरे थर्ड ऑप्शन में प्लेनर देके रखा हुआ है, प्लेनर भी नहीं होता भाई। फोर्थ में लीनियर देके रखा हुआ है, ब्लू कलर का बताया हुआ है, ब्लू कलर का नहीं होता हाइड्रोजन पेरोक्साइड, ये ध्यान रखेंगे। ये कलरलेस होता है और नॉन प्लेनर होता है, इस बात का ध्यान रखेंगे। Half open book like structure hydrogen peroxide का होता है। ये पांच सितंबर इवनिंग शिफ्ट का क्वेश्चन था भाई। अब बात करते हैं कि छह सितंबर को हमारे पास किस तरह का क्वेश्चन आया था। छह सितंबर मॉर्निंग शिफ्ट में हमारे पास एक क्वेश्चन था chemical bonding का। क्वेश्चन कुछ इस तरह से था, among the sulphate of alkaline earth metal the solubilities of B S O four and M G S O four in water respectively are, first option high and high, second option poor and poor, third option high and poor and fourth option poor and high. ठीक है, अब यहां पर अगर M G S O four और B S O four को अगर हम कंपेयर करें तो यहां पर क्या हो रहा होगा, इन दोनों में अगर मैं सॉल्युबिलिटी की बात करूं कि कौन पानी में ज्यादा सॉल्युबल होगा, यहां पर अगर बात करें चार्ज तो चार्ज तो सेम रहेगा, यहां पर कितना रहेगा प्लस टू का, यहां पर माइनस टू, यहां प्लस टू, यहां माइनस टू, मतलब चार्ज तो कांस्टेंट है यार, लेकिन यहां पे साइज बढ़ रही है और साइज बढ़ने पर हाइड्रेशन एनर्जी क्या हो रही है, कम हो रही है, और हाइड्रेशन एनर्जी कम हो रही मतलब सॉल्युबिलिटी क्या हो रही, कम हो रही, मतलब इन दोनों में कौन ज्यादा सॉल्युबल, B S O four. लेकिन लेकिन भाई M G S O four इसके कंपैरिजन में कम सॉल्युबल है, लेकिन इसकी सॉल्युबिलिटी भी बहुत ज्यादा होती है, इस बात का ध्यान रखें। तो ये दोनों क्या होंगे भाई, हाईली सॉल्युबल होंगे। ये दोनों क्या होते हैं, हाईली सॉल्युबल होते हैं, क्योंकि क्योंकि इनकी जो हाइड्री हाइड्रेशन एनर्जी होती है वो क्या होती है, इनकी बहुत ज्यादा होती है, तो इसकी वजह से इनकी जो सॉल्युबिलिटी आती है वो बहुत ज्यादा आती है। तो इसका जो ऑप्शन जाएगा वो क्या जाएगा, हाई एंड हाई। माना कि M G S O four की जो सॉल्युबिलिटी है वो B S O four के कंपैरिजन में कम है, लेकिन लेकिन सॉल्युबल तो बहुत ज्यादा है भाई, ठीक है। कंपैरिजन नहीं करना कि, कि हमने ये पूछा है ऑप्शन में कि हाई सॉल्युबल है या पुअर सॉल्युबल है, तो ऑप्शन क्या जाएगा कि हाई सॉल्युबल है यार, ठीक है। तो इस तरह का क्वेश्चन था। फर्स्ट ऑप्शन जो है हाई एंड हाई वो आपका क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा इस इस क्वेश्चन के लिए। छह सितंबर मॉर्निंग शिफ्ट में सिर्फ एक क्वेश्चन था, इवनिंग शिफ्ट में chemical bonding से क्वेश्चन नहीं देखा गया था भाई, ठीक है। तो इस तरह के क्वेश्चन chemical bonding से आए थे, अपन ने जनवरी अटेम्प्ट के पहले देख लिए थे, सितंबर अटेम्प्ट की अपन ने आज बात कर ली है कि जितने भी क्वेश्चन आए थे सितंबर अटेम्प्ट में वो यहां पर अपने कवर्ड हो चुके हैं। तो इस वीडियो में बाबा जी की तरफ से इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए पढ़ते रहें। जय हिंद, जय भारत।